Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं इस तरह के प्रश्नों को हल कैसे करते हैं। जैसा कि प्रश्न दिया हुआ है, कोई व्यक्ति दो दिन में आठ सौ रुपया कमाता है तो एक महीना दस दिन में कितना कमाएगा। तो इस तरह के प्रश्नों को हल करने के लिए सीखने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिए। देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति है जो दो दिन में आठ सौ रुपया कमाता है, तो हमें एक महीना दस दिन में ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर एक दिन में दिया हुआ है और यहाँ पर महीना है, तो इस वाले जो महीना है इसको दिन में पहले चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर लिखना है एक महीना दस दिन बराबर, देखिए एक महीना में तीस दिन होता है, तो यहाँ पर तीस लिखेंगे और प्लस दस दिन ये दिया हुआ है तो इसको दस इसमें जोड़ देंगे। तो यहाँ पर पूरा कितना आ जाएगा तो चालीस दिन, यानी कि हमसे पूछ रहा है कि चालीस दिन में वह व्यक्ति कितना रुपया कमाएगा। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखना है दो दिन बराबर आठ सौ रुपया, यानी कि वह व्यक्ति दो दिन में कितना रुपया कमा रहा है, आठ सौ रुपया। तो यहाँ पर इस तरह से लिख देना है। इसके बाद हमें सबसे पहले एक दिन में ज्ञात करना है कि वह व्यक्ति कितना रुपया कमा रहा है। तो यहाँ लिखना है एक दिन बराबर आठ सौ और बटा दो कर देना है, यानी कि दो से आठ सौ को भाग दे देना है। तो देखिए दो से जब आठ सौ को भाग देंगे तो ये चार सौ बार में कटेगा, यानी कि वह व्यक्ति एक दिन में चार सौ रुपया कमा रहा है। अब हमें पता हो गया कि वह व्यक्ति एक दिन में चार सौ रुपया कमा रहा है। तो अब हमें ज्ञात करना है कि वह व्यक्ति चालीस दिन में कितना रुपया कमाएगा। तो यहाँ लिखना है चालीस दिन बराबर, एक दिन में वह व्यक्ति कितना रुपया कमा रहा है, चार सौ रुपया। तो यहाँ पर चार सौ लिखेंगे और गुना हमें चालीस दिन में ज्ञात करना है कि कितना रुपया कमाएगा, तो इससे चालीस में गुना कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर चालीस से जब चार सौ में गुना करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सोलह हज़ार, यानी कि वह व्यक्ति चालीस दिन में कितना रुपया कमा रहा है, सोलह हज़ार रुपया। अब इसे चालीस दिन न कहकर इसे इस तरह से भी कह सकते हैं कि वह व्यक्ति एक महीना दस दिन में कितना रुपया कमाएगा, तो सोलह हज़ार रुपया कमाएगा। ये आंसर हो जाएगा। चलिए तो एक और प्रश्न को देखते हैं। देखिए इस वाले प्रश्न में क्या दिया हुआ है, कोई व्यक्ति चार दिन में पंद्रह सौ रुपया कमाता है तो वह पच्चीस दिन में कितना कमाएगा। चलिए तो इस वाले प्रश्न को कैसे हल करेंगे। देखिए सबसे पहले हमें यह ज्ञात करना होगा कि वह व्यक्ति एक दिन में कितना रुपया कमा रहा है। तो यहाँ पर लिखना है चार दिन बराबर पंद्रह सौ, यानी कि वह व्यक्ति चार दिन में कितना रुपया कमा रहा है तो पंद्रह सौ रुपया कमा रहा है। सबसे पहले अब हमें एक दिन में ज्ञात करना है कि वह व्यक्ति कितना रुपया कमा रहा है। तो एक दिन बराबर यहाँ पर पंद्रह सौ और बट्टा चार लिखेंगे, यानी कि चार से पंद्रह सौ को भाग देना है। तो देखिए चार से जब पंद्रह सौ को भाग देंगे तो ये कट जाएगा तीन सौ पचहत्तर बार में, यानी कि वह व्यक्ति एक दिन में कितना रुपया कमा रहा है तो तीन सौ पचहत्तर रुपया कमा रहा है। ये तो एक दिन में हो गया। हमें ज्ञात करना है पच्चीस दिन में वह व्यक्ति कितना रुपया कमा रहा है। तो यहाँ पर लिखना है पच्चीस दिन बराबर एक दिन में तीन सौ पचहत्तर रुपया, तो यहाँ पर तीन सौ पचहत्तर लिखना है और गुना, तो हमें यहाँ पच्चीस दिन में ज्ञात करना है कि वह व्यक्ति कितना रुपया कमाएगा, तो यहाँ पर पच्चीस से गुना कर देना है। तो देखिए पच्चीस से जब तीन सौ पचहत्तर में गुना करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपया, यानी कि वह व्यक्ति पच्चीस दिन में कितना रुपया कमाएगा तो नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपया, ये आंसर हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इस तरह के प्रश्नों का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।